Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग अलजेब्रा के सभी महत्वपूर्ण formula को देखेंगे और उसे समझते हुए चलेंगे। सभी formula में मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जिससे आप उसे आसानी से याद कर पाएंगे। और दोस्तों, आप लास्ट formula को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उससे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स जैसे रेलवे और ssc में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप उसे आसानी से सॉल्व कर पाइएगा। तो दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए, पहला formula है ए प्लस बी का whole square. A plus B का होल स्क्वायर क्या होता है, तो देखिए A square plus B square और प्लस टू ए बी। इसे एक और तरीका से लिखते हैं, ए स्क्वायर और प्लस टू ए बी और प्लस बी स्क्वायर। यहाँ पर देखिए ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर, केवल इसमें बी स्क्वायर को बाद में लिख दिए हैं और टू ए बी के बीच में कर दिए हैं, ठीक है। अब देखिए दूसरा formula है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर और माइनस टू ए बी। इसको एक और तरीका से लिख सकते हैं, ए स्क्वायर और माइनस टू ए बी और प्लस बी स्क्वायर। अब देखिए इसको याद कैसे करेंगे, तो देखिए ए प्लस बी स्क्वायर है, तो देखिए दोनों में ए माइनस बी का होल स्क्वायर और ए प्लस बी का होल स्क्वायर दोनों में ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर दोनों में कॉमन है। यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर प्लस टू ए बी है, यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर माइनस टू ए बी है। इस तरीके से इसे याद कर सकते हैं। दूसरा formula है ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर, यानी इसमें से इसको घटा देंगे, यानी इसमें से इसको घटाइएगा तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर बी स्क्वायर दोनों कट जाएगा और यहाँ पर है माइनस है तो प्लस हो जाएगा, तो टू ए बी और टू ए बी चार ए बी हो जाएगा, तो चार ए बी इसका formula हो जाएगा। अब देखिए इसमें इसी में से निकाल देंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर का एक formula और ए माइनस बी का होल होल स्क्वायर का एक और formula. देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर को निकालना है तो इसको इसी साइड रहने दीजिए और इसको इस साइड भेज दीजिए, तो यहाँ पर फोर ए बी है तो यह हो जाएगा और इस साइड जाएगा तो यह क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो प्लस ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इसका formula हो गया। अब देखिए ए माइनस बी को इस साइड रख लीजिए, इस साइड भेज दीजिए और इसको इस साइड भेज दीजिए, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर का formula निकल जाएगा, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर इस साइड रह गया और इसको इस साइड ले आ देते हैं, तो माइनस फोर ए बी, तो यह इसका formula हो गया। अब देखिए ए ए प्लस बी का होल स्क्वायर और प्लस ए माइनस बी का होल स्क्वायर का formula निकालना है, यानी इसको और इसको एक साथ जोड़ेंगे, दोनों को जोड़ देंगे तो वह formula आ जाएगा। तो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, टू इंटू ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर, यह इसका formula हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए A square minus B square का formula formula क्या हो जाएगा, A square minus B square का। तो देखिए ए प्लस बी एक बार जोड़ दीजिए और एक बार घटा दीजिए, ए माइनस बी, यह इसका फार्मूला हो जाएगा। अब देखिए ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर का फार्मूला निकालना है, यहाँ पर माइनस था यहाँ पर प्लस है, तो देखिए इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिख दीजिएगा और यहाँ पर प्लस लिए हैं तो यहाँ पर माइनस टू ए बी कर दीजिएगा। और इसका एक और फार्मूला हो जाएगा ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर का एक और फार्मूला क्या हो जाएगा, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर और यहाँ पर माइनस लिए है ना तो यहाँ पर प्लस टू ए बी कर दीजिए, यानी यहाँ पर प्लस लीजिएगा तो यहाँ पर माइनस कर दीजिएगा और यहाँ पर माइनस लिए हैं पहले तो यहाँ पर प्लस लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए ए प्लस बी का होल क्यू का फार्मूला क्या हो जाएगा, तो इसका फार्मूला हो जाएगा A cube plus B cube plus three A square B और plus three A B square. और इसे इसे एक और तरीका से कैसे लिख सकते हैं, तो देखिए ए क्यू एक और तरीका से लिख सकते हैं, A cube plus B cube और प्लस यहाँ पर थ्री ए बी दोनों में है, यहाँ पर थ्री ए बी दोनों में है तो थ्री ए बी क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे। कॉमन लेने का मतलब होता है इसमें भाग देना, इन दोनों पद में से थ्री ए बी कॉमन लिए हैं तो क्या हो जाएगा, थ्री से थ्री कट जाएगा, ए से एक ए कट जाएगा और एक ए बच जाएगा और बी से बी कट जाएगा। यहाँ पर इसमें भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ बीच बच जाएगा, तो यह इसका फॉर्मूला हो गया। आप इसे लिखते चलिए, आप इसे डायरी में लिख सकते हैं, इसका लिस्ट बना सकते हैं इस सभी फार्मूला का, ताकि आपको याद करने में सहूलियत हो। अब देखिए A cube plus B cube का फार्मूला निकालना है तो उसे कैसे निकालेंगे, तो देखिए A cube plus B cube यहाँ पर है तो इसको इसी साइड रहने देंगे और ए जो पूरा पद है इसको इस साइड भेज देंगे तो A cube plus B cube का फार्मूला निकल जाएगा। तो देखिए ए प्लस बी का होल क्यू लिख देंगे और इसको पूरा कोई इस, इस साइड ले जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, यानी लेफ्ट साइड ले जाएंगे तो यह प्लस है तो माइनस हो जाएगा और पूरा पद लिख देंगे three A B into A plus B. अब देखिए इसका एक और फार्मूला होता है, A cube plus B cube का एक और फार्मूला क्या हो जाएगा, तो देखिए A cube plus B cube है ना, प्लस है तो यहाँ पर ए प्लस बी लिख देंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, तो A square plus B square और माइनस ए बी, यह इसका फार्मूला हो जाएगा। अब देखिए A cube A minus B का होल क्यू का फार्मूला है, यह क्या होगा, तो देखिए A cube minus B cube minus three A square B और plus three A B square, यह इसका फार्मूला हो जाएगा। इसे एक और तरीका से कैसे लिख सकते हैं, तो देखिए A cube minus B cube minus three A B common ले लेंगे तो क्या बच जाएगा इसमें, तो यहाँ पर बच जाएगा ए और माइनस बी। तो यह इसका तो यहाँ पर पंद्रहवा नंबर फार्मूला क्या है, तो A cube minus B cube का फार्मूला है।
तो दोस्तों हो जाएगा।
तो देखिए A cube minus B cube का फार्मूला इसी फार्मूला से निकलेगा। देखिए A cube minus B cube इसको इस साइड रख लेंगे और बाकी जो minus three A B into A minus B है इसको इस साइड भेज देंगे। तो यहाँ पर लिख लीजिए ए माइनस बी का होल क्यू और यह जब लेफ्ट साइड आएगा तो यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा, plus three A B into A minus B. तो यह इसका फार्मूला हो गया। अब देखिए A cube minus B cube का एक और फार्मूला क्या हो जाएगा, तो A cube minus B cube है ना, तो यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर माइनस लिखेंगे, A minus B into A square और प्लस बी स्क्वायर और प्लस ए बी, यहाँ पर सभी प्लस है, ठीक है। अब देखिए एक और फार्मूला है A plus B plus C का होल स्क्वायर, इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, तो देखिए इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा A square plus B square plus C square और plus two A B plus two B C और प्लस टू सी ए। या इसको एक और तरीका से कैसे लिख सकते हैं, तो देखिए A square plus B square plus C square और प्लस इसमें से टू कॉमन ले लेंगे, टू सभी में है तो टू कॉमन ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, two A B A B plus B C और प्लस सी ए हो जाएगा। तो यह इसका फार्मूला हो जाएगा। अब देखिए A plus B plus C का होल क्यू का फार्मूला क्या हो जाएगा, यह स्क्वायर का था या क्यू का है, तो इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, तो A cube plus B cube plus C cube और plus three into A plus B into B plus C into C plus A, यह इसका फार्मूला हो जाएगा। अब देखिए लास्ट फार्मूला पर आ गए हैं, यही फार्मूला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसे बहुत सारे एग्जाम पूछ, में पूछे जाते हैं क्वेश्चन। तो देखिए A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फार्मूला क्या हो जाएगा, तो इसका फार्मूला होता है A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, यह इसका फार्मूला होता है, ठीक है। तो देखिए अब देखिए यहाँ पर अगर ये सभी पद क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, इसको जीरो कर देंगे तो क्या हो जाएगा, तो यह अगर इस minus three A B C है तो इसको इस साइड ले जाएंगे यानी राइट साइड ले जाएंगे तो plus three A B C के बराबर हो जाएगा, यानी A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी हो जाएगा। तो यह कब संभव है, यह तभी संभव है जब यहाँ पर चार, चार जो है, चार यहाँ पर कंडीशन आता है, चार केस में यह संभव है। तो देखिए वह सभी केस देख लेते हैं। तो केस फर्स्ट क्या है, तो केस फर्स्ट में है अगर A plus B plus C बराबर जीरो हो जाए तो यह जब जीरो हो जाएगा तो इसमें भी गुना करेंगे तो जीरो हो जाएगा, यानी यह इस साइड जाएगा प्लस हो जाएगा, यानी थ्री ए बी सी के बराबर हो जाएगा। तो पहला केस में क्या है, A plus B plus C बराबर जीरो हो जाए। सेकेंड केस क्या है, तो सेकेंड केस है कि A square plus B square plus C square minus A B, माने ए पद जीरो हो जाए तो इससे गुना होकर जीरो हो जाएगा, तो A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A बराबर जीरो हो जाए। और तीसरा कंडीशन देख लीजिए, तीसरा कंडीशन क्या कहता है, तो तीसरा कंडीशन है कि ए बराबर बी बराबर सी, यानी तीनों जब बराबर होगा तब जाकर क्या हो जाएगा, A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी हो जाएगा। अब देखिए चौथा कंडीशन क्या है, तो चौथा कंडीशन के लिए यहाँ पर एक, एक इसका एक और फार्मूला होता है। तो वह फार्मूला क्या होता है, तो यानी इसका फार्मूला होता है A cube, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का इसका एक और फार्मूला होता है one by two into A plus B plus C into A minus B का होल स्क्वायर और प्लस बी माइनस सी का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर, यह इसका फार्मूला होता है। ठीक है, तो चौथा कंडीशन क्या हो जाएगा, तो चौथा कंडीशन यहाँ पर हो जाएगा कि यह पद अगर जीरो हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी हो जाएगा, यानी ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर बराबर जीरो हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी हो जाएगा। तो इस तरीके से यह सभी फार्मूला निकल कर आता है। आशा करते हैं आपको यह सभी फार्मूला समझ में आ गया होगा और आप यह इसको किसी कॉपी पर अच्छी तरह से लिख लीजिएगा और इसे याद कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर सभी फार्मूला को फिर से यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए एक से देख लीजिए, एक से सात तक फार्मूला देख लीजिए यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर आठ से देख लीजिए, आठ से सोलह तक फार्मूला देख लीजिए, आठ से सोलह तक फार्मूला देख लीजिए। यहाँ पर अब फिर देख लीजिए सत्रह से बाकी फार्मूला यहाँ पर देख लीजिए, इस तरीके से है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.